नमस्कार दोस्तों, आज का ये जो UPDATE है Madhya Pradesh national health mission द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की पोस्ट को लेकर यहाँ पर जुड़ा रहेगा। आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ, एक और UPDATE यहाँ पे आ चुका है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की पोस्ट के लिए। आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ, MOCK LINK यहाँ पे एक्टिवेट कर दी गई है। इसकी मदद से आप सभी लोग यहाँ पे देखिए प्रैक्टिस कर पाएंगे कि ऑनलाइन परीक्षा आपको यहाँ पे किस तरीके से देनी है और देखिए कौन कौन से इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पे फॉलो करने हैं। ये सारी जानकारी जो है आपको यहाँ पे इस वीडियो में मिलने वाली है। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है, दिल से वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग हमसे हमें पूछ सकते हैं। MP NHM CHO के हर एक UPDATE की जानकारी इसी तरीके से आगे चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। आगे एडमिट कार्ड का UPDATE यहाँ पे आने वाला है, तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें। Madhya Pradesh national health mission द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के UPDATE की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहे। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने UPDATE को और बढ़ जाते हैं अपनी इन्फॉर्मेशन की ओर। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले जो है आप सभी लोग को यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेनी है और फिर जो है आपको यहाँ पे आ जाना है नीचे की तरफ। मॉक टेस्ट का ये जो ऑप्शन दिया जा रहा है इसको आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो मैं आपसे इस पर क्लिक कर देता हूँ। आगे का जो पेज है कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे नजर आएगा। अब दोस्तों देखिए, आगे का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और देखिए लिखा हुआ है click here to get log in credentials. तो इस पर मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और आपको भी यहाँ पे क्लिक करना है और आगे का जो पेज है कुछ इस तरीके से आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे नज़र आएगा। दोस्तों देखिए, जैसे ही मैंने इसके यहाँ पे ओपन किया, नीचे की तरफ डिटेल यहाँ पे निकल के आ चुकी है। इसमें रोल नंबर के बारे में इंफॉर्मेशन दी जा रही है, पासवर्ड आपको यहाँ पे बताया जा रहा है और देखिए पिन भी आपको यहाँ पे बता दी गया है। जो भी आपका यहाँ पे रोल नंबर है एडमिट कार्ड पे दिया जाएगा। अभी जो है आपको यहाँ पे चेक करना है किस तरीके से आपको यहाँ पे प्रैक्टिस करनी है, आपको एग्जाम किस तरीके से अटैम्प्ट करना है। तो अभी आपको जो है टेम्प्रेरी रोल नंबर, पासवर्ड और पिन आपको यहाँ पर दिया जा रहा है। इसकी मदद से जो है आप लोग अपना एग्जाम करेंगे स्टार्ट। तो देखिए रोल नंबर जो है एन एच एम टू फिफ्टी नाइन रहेगा, पासवर्ड जो है वन टू थ्री फोर यहाँ पे रहने वाला है और पिन जो है डबल वन डबल वन यहाँ पे रहेगा। तो मैं स्टार्ट एग्जाम पे यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। ये डिटेल हमको यहाँ पे फिल करनी होगी। तो दोस्तों देखिए, लॉगिन का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और जैसे कि मैंने आपको बताया रोल नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है। तो देखिए वही रोल नंबर फिल किया एन एच एम टू फिफ्टी नाइन और देखिए पासवर्ड में जो है यहाँ पे मैंने यहाँ पे वन टू थ्री फोर फिल कर दिया है और देखिए पिन जो है यहाँ पे दिया गया था डबल वन डबल वन। तो देखिए ये इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे फिल कर दी है। अब फाइनली जो है आपको लॉगिन के इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो इस पर मैं यहाँ पे लॉगिन कर देता हूँ, आपको भी यही स्टेप यहाँ पे फॉलो करना है। तो दोस्तों देखिए आगे का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है। एग्जाम का नेम आपको यहाँ पे बताया जा रहा है, आपका रोल नंबर यहाँ पे लिखा रहेगा और देखिए आपका नाम भी यहाँ पे दिया जाएगा और देखिए डेट भी आपको यहाँ पे बता दी गई है और देखिए आपको लिखा हुआ है welcome page और देखिए welcome to national health mission mock link जो है दो हज़ार बीस के लिए। फाइनली जो है नीचे जो ऑप्शन दिया जा रहा है नेक्स्ट का, इस पर यहाँ पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट के इस ऑप्शन पे मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ।
तो दोस्तों देखिए आगे का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और देखिए एग्जाम से रिलेटेड जितने भी आपके इंस्ट्रक्शंस हैं आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। जब कभी भी आप लोग अपना यहाँ पे एग्जाम देंगे आप लोग इन इंस्ट्रक्शंस को अच्छी तरीके से पढ़ें। नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने रहेंगे, कितने टाइम आपको यहाँ पे दिया जा रहा है, नेगेटिव मार्किंग, ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है इन्हीं इंस्ट्रक्शंस में आपको यहाँ पे दी जाएगी। और अंत में दोस्तों यहाँ पे देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन नीचे की तरफ यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। दोस्तों देखिए जैसे ही नेक्स्ट पे यहाँ पे क्लिक किया तो देखिए इंस्ट्रक्शन का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और देखिए आपको एक सैंपल बताया जा रहा है, एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे दे दिया गया है। ये प्रश्न आपका इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और इसके बाद जो है आप लोगों को चार ऑप्शन बताए जाएंगे, option one, option two, option three, option four, या फिर देखिए option A, option B, option C या फिर ऑप्शन डी। चारों में से देखिए एक ऑप्शन यहाँ पे सही है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और देखिए आपको यहाँ पे रिस्पांस के लिए नेक्स्ट के इस ऑप्शन पे आप पे क्लिक करना होगा। तो फाइनली जो है नेक्स्ट का एक और ऑप्शन आपको यहाँ पे नीचे की तरफ देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आप लोग यहाँ पे एक बार फिर से क्लिक करेंगे। तो दोस्तों देखिए फाइनली आगे का पेज यहाँ पे ओपन हो गया है। इसमें देखिए पेपर का नेम आपको यहाँ पे बताया जा रहा है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की पोस्ट है C H O M P और देखिए MOCK LINK है और देखिए स्टार्ट डेट जो है आपको यहाँ पे बता दी जाएगी, जिस किसी भी डेट पे आपका यहाँ पे एग्जाम रहेगा आपके टाइमिंग्स बता दिए जाएंगे और देखिए लैंग्वेज भी आपको यहाँ पे बता दी जाएगी। और फाइनली जो है स्टार्ट एग्जाम जैसे ही आप लोग यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे आपका एग्जाम यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। और जो है मैं इस पर यहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ पे बता देता हूँ। आगे का जो पेज है कुछ इस तरीके से आपका नज़र आएगा। तो दोस्तों देखिए फाइनली एग्जाम यहाँ पे शुरू हो चुका है। आप सभी लोग जो है अपने क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करेंगे और देखिए इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर लें यहाँ पे क्या क्या चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। तो देखिए टाइम जो है आपका ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे दिखाई देगा, आपको जितना भी टाइम अलॉट यहाँ पे किया गया है ये इन्फॉर्मेशन जो आपको यहाँ पे दी जाएगी। जैसे जैसे टाइम यहाँ पे बढ़ता जाएगा तो ये परसेंटेज भी यहाँ पे बढ़ता जाएगा और देखिए जैसे ही टाइम कंप्लीट हो जाएगा तो आपका एग्जाम यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। अब बढ़ जाते हैं देखिए क्वेश्चन की ओर। तो देखिए क्वेश्चन का पैटर्न आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, इस तरीके से पूरा क्वेश्चन जो है आपको यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा और देखिए आपको ये अटैम्प्ट करना है, जो भी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा चार ऑप्शन आपको यहाँ पे बताए जाएंगे। और देखिए आपको सर्कल के ऊपर जो है मार्क करना है और मार्क जैसे ही आप लोग यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए आंसर जो है आपका यहाँ पर मार्क हो जाएगा। तो जैसे ही देखिए मैंने ऑप्शन वन पे क्लिक किया तो देखिए ये सर्कल जो है यहाँ पे ब्लैक हो गया है और फिर जो है आप लोगों को नेक्स्ट के इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और जो है आप लोग दूसरे नंबर के सवाल पे यहाँ पे पहुंच जाएंगे जो कि यहाँ पे दिया गया है। तो ऐसे ऐसे करके देखिए आप लोगों को यहाँ पे सौ प्रश्न दिए जाएंगे और आप सभी लोग जो है अपने क्वेश्चंस को इसी तरीके से यहाँ पे अटैम्प्ट करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको यहाँ पे मिल गई होगी, इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गई होगी। कुछ इसी तरीके से जो है आपको अपना ऑनलाइन परीक्षा देनी है। जितने भी कैंडिडेट पहली बार ऑनलाइन परीक्षा में यहाँ पे बैठ रहे हैं, अपनी पहली बार कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम दे रहे हैं, तो कुछ इस तरीके से ही आप लोगों को अपना यहाँ पे चेक कर लेना है। MOCK LINK आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दी गई है, आप सभी लोग भी घर बैठे बैठे आप लोग यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं किस तरीके से आपको यहाँ पे पेपर को आपको यहाँ पर अटैम्प्ट करना है। तो ये जानकारी मैंने आपको यहाँ पे दे दी। जैसे ही आपका यहाँ पर टाइम पूरा यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा तो सबमिट का ऑप्शन आ जाएगा और आपका जो एग्जाम है यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। तो पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है। लाइक करें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। अगर लगता है कुछ ना कुछ जानकारी आपको यहाँ पर इस वीडियो से मिली है तो लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग हमसे पूछ सकते हैं। M P N H M C H O का आगे का जो UPDATE है एडमिट कार्ड का यहाँ पर रहेगा। एडमिट कार्ड से जुड़ी हुई जानकारी और क्या क्या चीज़ें आपको एग्जामिनेशन सेंटर में लेकर जानी है, ये सारी जानकारी जो है एडमिट कार्ड के UPDATE में मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। वो जानकारी आपसे आपसे छूटना नहीं चाहिए। इसके लिए क्या करना होगा, अभी चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। तो वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें। मध्य प्रदेश नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के हर एक आगे के UPDATE की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.